नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आई है मलेशिया से। मलेशिया ने एक बड़ी कार्रवाई करी है चीन पर और चीनियों पर भी। जी हाँ, लेकिन चीन इससे बिलबिला उठा क्योंकि उसके साथ पहली बार ऐसा हुआ है जिन देशों को वो छोटा और कमजोर मानता था, जिन्हें वो दबाता चला रहा था, वो उसके खिलाफ इतना बड़ा रिवोल्ट करेंगे उसने कभी सोचा भी नहीं था और सपने में भी नहीं। और खास करके मलेशिया जैसे देश जिसने चीन की छवि को और चीनी सेना जिसे बहुत तगड़ी माना जाता है, खास करके नौसेना जिसे माइटी नौसेना कहा जाता है, उसे बिल्कुल झुका कर रख दिया है। जी हाँ, और उसकी प्रतिष्ठा को गहरी चोट भी लगाई है। साथ ही चीन के सामने अब एक और प्रश्न चिन्ह खड़ा हो गया है क्योंकि ये सिर्फ एक ट्रिगर पॉइंट बन सकता है जो मलेशिया ने किया है। अब आने वाले समय में दूसरे छोटे देश जैसे कि वियतनाम, इसके अलावा फिलीपींस, इसके अलावा ब्रुनेई जैसे देश भी अब चीन के साथ कर सकते हैं। और इससे होगा क्या कि चीन का दावा साउथ चाइना सी पर और कमजोर होगा। और साथ ही हम बात करेंगे कि जो ये हुआ है इससे भारत को कितना बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है। सब कुछ हम डिटेल से जानेंगे, मेरे साथ आप इस वीडियो में तक बने रहेगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलती है प्रतिदिन तीन वीडियोज डिफेंस, फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस से रिलेटेड। चलिए अपनी वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, मलेशिया सभी लोग जानते हैं कि उन देशों में शामिल है जो दक्षिण चीन सागर पर अपना दावा ठोकते हैं। और मलेशिया, वियतनाम और फिलीपींस से तीन ऐसे हैं जिनका जेन्युइन तौर पर दक्षिण चीन सागर में हिस्सेदारी है। और चीन चाहता है कि उसे पूरा दक्षिण चीन सागर मिले, क्योंकि वहां पर जो तेल के बहुत बढ़िया भंडार है, इसके अलावा गैस के बहुत अच्छे भंडार है जिन्हें कोई भी देश पाना चाहेगा। एस्टिमेट मैं आपको बता देता हूँ, करीबन पाँच ट्रिलियन डॉलर के गैस और तेल के यहाँ पर भंडार पाए जाते हैं। अंदाजा कितनी बड़ी मतलब कि ये रकम है। भारत की टोटल इकोनॉमी करीबन तीन ट्रिलियन डॉलर की है और जो खनिज संपदा के भंडार है दक्षिण चीन सागर में वो पांच ट्रिलियन डॉलर के। आप सोच सकते हैं कि इतनी बड़ी रकम के लिए कोई भी देश युद्ध के लिए तैयार हो जाएगा और चीन तो फिर भी एक उन्मादी देश है, लेकिन इस बार वो थोड़ा सा गच्चा खा गया। कैसे? दरअसल उसने अपने मछुआरों को छोड़ रखा है पूरे दक्षिण चीन सागर में, अपनी बड़ी बड़ी शिप है और चीन के कोस्ट गार्ड होते हैं ना, वो उन्हें सपोर्ट देते हैं। इससे क्या होता है, एक तो उसकी जो फिशिंग इंडस्ट्री है वो बहुत बड़ी हो गई है। दूसरी बात, दक्षिण चीन सागर पर उसका दावा मजबूत होता चला जाता है। क्यों? क्योंकि जब उसके मछुआरे पकड़ते हैं तो यानी कि दूसरे देश हैं उनके मछुआरों को पीछे धकेल देते हैं, जिससे कि वो अपनी दादागिरी दिखाता है और दूसरे देश, छोटे देशों को डरा कर ये कहता है कि आप अब पीछे हट जाइए, दक्षिण चीन सागर पूरा हमारा है। मलेशिया भी उन्हीं देशों में एक शामिल था, लेकिन मलेशिया बार बार वार्निंग दे रहा था कि हम बड़ी कार्रवाई कर देंगे, या तो अपने मछुआरों को दूर रखो, लेकिन वो बाज नहीं आ रहा चीन। ऐसे में मलेशिया ने एक बड़ी कार्रवाई करी है और चीन को धता बता दिया है। कैसे? दरअसल मलेशिया ने चीन के करीबन छह बड़ी फिशिंग बोट्स जब्त करी हैं मलेशिया के कोस्ट गार्ड ने, और इसके अलावा करीबन उसमें चौवन जो चीनी क्रू मेंबर थे, वो पकड़े हैं, छह चीनी नागरिक थे, यानी करीबन साठ लोग थे। और साथ ही कहा है कि अगर इन्हें छुड़वाना है तो प्रति व्यक्ति करीबन सत्रह लाख रुपए का वो आपको देना होगा, यानी करीबन दस करोड़ रुपए आपको सारे लोगों के देने होंगे और फिशिंग बोट वो नहीं छोड़ने वाले हैं। जी हाँ ये बड़ी कार्रवाई है। खासकर कि ये चीन के कोस्ट गार्ड के मुंह पर तमाशे की तरह है, क्योंकि आज तक कोशिश तो बहुत सारे देशों ने की जब्त करने की नावें, लेकिन हमेशा चीनी कोस्ट गार्ड आ जाया करते थे और छुड़वा देते थे। लेकिन इस बार मलेशिया ने साफ कर दिया कि वो छोड़ने वाला नहीं है और और आएंगे तो और जब्त करेगा। और आप कहेंगे कि इतने छोटे देश में अचानक इतनी हिम्मत कैसे आ गई? जवाब है भारत और अमेरिका। जी हाँ, दरअसल मलेशिया के आसपास ही इस समय भारत और अमेरिका की जंगी बेड़े तैनात हैं। खास करके भारत के जंगी बेड़े तो बहुत करीब हैं मलेशिया के, यानी कि अगर मदद चाहिए होगी मलेशिया को तुरंत भारत से मिलेगी और ये बात जानता भी है। दूसरा कारण है Strait of Malacca. Strait of Malacca पर मलेशिया का पूरी तरीके से आधिपत्य है, वो जब चाहे इसे ब्लॉक कर सकता है। और यही वो स्ट्रेट ऑफ मलक्का है जहां से चीन का 25 से 30 फीसदी तक व्यापार होता है और करीबन 40 फीसदी तेल चीन का इसी से होकर चीन पहुंचता है, यानी कि पूरा चीन इसी स्टेट के थ्रू होता है, यानी कि रिटेलिएट नहीं कर पाएगा चीन। बहुत ही सोच समझ कर की गई कार्रवाई है मलेशिया की और इससे भारत को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। कैसे? दरअसल भारत चल रहा है इस समय अमेरिका की रणनीति पर, जो अमेरिका ने सोवियत यूनियन के खिलाफ किया था। कैसे कि जितने भी पड़ोसी देश हैं उसे जैसे कि चीन के खिलाफ कर दो, ये सबसे चीन को बिल्कुल आइसोलेट कर दो, लेकिन चीन के खिलाफ ज़्यादा देश जाने थे थे। लेकिन मलेशिया ने जो किया है ये ट्रिगर्ड पॉइंट हो सकता है। मलेशिया की देखा देखी बाकी देश भी ऐसा कर सकते हैं, भारत के प्रोटेक्शन में भारत उन्हें प्रोटेक्शन देगा, वो उसके खिलाफ, चीन के खिलाफ जो उसकी दादागिरी है उसके खिलाफ खड़े होंगे और चीन अलग थलग पड़ेगा यूएसएसआर की तरह और फिर टूटेगा। और ये बहुत ही कामयाब रणनीति रही है। बस भारत को बस करना इतना ही है, चीन के पड़ोसियों को अपनी तरफ मिला लेना है। आपको क्या लगता है मलेशिया की इस कार्रवाई पर? कमेंट करके जरूर रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you for watching video.